तो फाइनेंशियल ईयर 2024-25 की थर्ड क्वार्टर यानी कि 1 October 2024 से 31 दिसंबर 2024 के लिए Post Office की सभी Small saving schemes की इंटरेस्ट रेट की अभी घोषणा हो चुकी है और इंटरेस्ट रेट सभी Post Office की Small saving schemes की बिल्कुल ही अनचेंज रखा गया है। यानी कि इंटरेस्ट रेट जो Post Office की सभी Small saving scheme में पहले दी जा रही थी, सेम इंटरेस्ट रेट अभी भी दिया जाएगा फॉर थर्ड क्वार्टर यानी कि 1 October 2024 से 31 दिसंबर 2024 के लिए। अब चलिए आज की वीडियो में फटाफट जान लेते हैं Post Office की सभी Small saving schemes की करंट इंटरेस्ट रेट के बारे में। अब अगर सबसे पहले बातें करें स्कीम की तो सबसे पहली स्कीम आ जाती है सेविंग्स अकाउंट। Post Office की जो सेविंग्स अकाउंट है और यहाँ पर इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है फोर परसेंट। अब सेविंग अकाउंट के बाद आ जाती है Post Office की Term डिपॉजिट। Post Office पर हम चार टेन ईयर के लिए टर्म डिपॉजिट खुलवा सकते हैं और सभी टेन ईयर की जो इंटरेस्ट रेट रखी गई है वो अलग अलग रखी गई है। Post Office की जो पहली टर्म डिपॉजिट है वो एक सालों वाली टर्म डिपॉजिट है और वहां पर इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है सिक्स पॉइंट नाइन जीरो परसेंट। उसके बाद आ जाती है Post Office की दो सालों वाली टर्म डिपॉजिट और इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है सेवन परसेंट। उसके बाद आ जाती है Post Office की तीन सालों वाली टर्म डिपॉजिट और इंटरेस्ट रेट यहाँ पर दिया जा रहा है सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट। और लास्ट में Post Office की पाँच सालों वाली टर्म डिपॉजिट जहाँ पर हमें टैक्स की रिबेट भी मिल जाती है और इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी अच्छी मिल जा रही है Post Office की पाँच सालों वाली टर्म डिपॉजिट पर। इंटरेस्ट रेट जो रखा गया है वो रखा गया है सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। तो काफ़ी अच्छी खासी इंटरेस्ट रेट Post Office की पाँच सालों वाली टर्म डिपॉजिट पर हमें मिल जा रही है। उसके बाद आ जाती है Post Office की रिकरिंग डिपॉजिट। Post Office पर सिर्फ हम एक ही टेन ईयर के लिए रिकरिंग डिपॉजिट को खुलवा सकते हैं। पाँच सालों के लिए एक ही टर्म होती है रिकरिंग डिपॉजिट की और इंटरेस्ट रेट रखा गया है सिक्स पॉइंट सेवन जीरो परसेंट। अब इसके बाद आ जाती है Post Office की तीन एक्सक्लूसिव स्कीम, यानी कि वे स्कीम जिनको सिर्फ और सिर्फ हम Post Office पर जाकर ही खुलवा सकते हैं। सबसे पहली जो स्कीम है वो है Post Office की मंथली इनकम स्कीम। पाँच सालों की ये स्कीम है जहां पर इंटरेस्ट रेट जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो एवरी मंथ हमारी सेविंग अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है और यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है इस डिपॉजिट पर वो दिया जा रहा है सेवन पॉइंट फोर जीरो परसेंट। अब उसके बाद आ जाती है Post Office की Kisan Vikas Patra, जहां पर जो पैसे हैं वो डबल हो जाते हैं और मैच्योरिटी तभी होती है जब पैसे डबल हो जाते हैं और इंटरेस्ट रेट Kisan Vikas Patra पर दिया जा रहा है सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। और लास्ट में आ जाती है Post Office की जो टैक्स Savings Scheme है, काफ़ी पॉपुलर टैक्स Savings Scheme है National Savings Certificate यानी कि NSC स्कीम और इंटरेस्ट रेट दिया जा रहा है seven point seven zero percent post office की NSC स्कीम पर। अब इन तीन Post Office की एक्सक्लूसिव स्कीम के बाद आ जाती है सबसे पॉपुलर स्कीम Post Office की Public Provident Fund. एक ऐसी स्कीम जहां पर हमें ट्रिपल ई टैक्स एग्जेम्पशन भी मिलती है और साथ में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स भी हमें मिल जाती है। इस स्कीम में जो Post Office की PPF स्कीम है, इंटरेस्ट रेट अभी दिया जा रहा है सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट। अब जो दो आखिरी स्कीम है वहां पर Post Office की सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिल जा रही है। सबसे पहली आती है Post Office की Senior Citizen Savings Scheme, एक ऐसी स्कीम जिसको एक्सक्लूसिवली सीनियर सिटीजन यानी कि वे व्यक्ति जिनकी उम्र 60 साल या फिर 60 सालों से ऊपर हो चुकी है उन्हीं के लिए ही ये स्कीम को उपलब्ध किया गया है। और इंटरेस्ट रेट जो दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है 8.20%। अब Senior Citizen Savings Scheme में जो भी इंटरेस्ट अमाउंट आती है वो एवरी क्वार्टर जो अकाउंट होल्डर है उनके सेविंग अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। और जो लास्ट स्कीम है वो है सुकन्या समृद्धि अकाउंट, एक ऐसी स्कीम जिसको हम अपनी बच्चियां जिनकी उम्र 10 साल या फिर 10 सालों से नीचे है उनके लिए खुलवा सकते हैं। Public Provident Fund की तरह ही Sukanya Samriddhi Yojana में भी हमें ट्रिपल ई टैक्स एग्जेम्पशन मिल जाती है और यहाँ पर भी बेनिफिट बहुत ज़्यादा है इस स्कीम में। और इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी अच्छी खासी है, 8.20% Sukanya Samriddhi अकाउंट में एट प्रेजेंट दिया जा रहा है। तो मेनली Post Office की सभी Small Saving Scheme में यही इंटरेस्ट रेट अभी दिया जा रहा है। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। अब चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.